मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया तेज बारिश में अपनी बेटी के लिए दाना लेकर आ रहे थे कि रास्ते में उन्हें अंधेरा हो जाता है। दोनों पति पत्नी अंधेरे में रास्ता भूल जाते हैं। तेज बारिश, ऊपर से अंधेरा, थक हार कर वो दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। हमारी बेटी अकेली डर रही होगी, मुझे अपनी बेटी की बहुत चिंता हो रही है।
गुड़िया ने पहली बार बारिश देखी है, बिजली की कड़क से उसे डर लग रहा होगा।
आसमान से तेज रोशनी आती है और एक जोर की आवाज के साथ बादल गरजता है। अपने घोंसले में बैठी हुई छोटी गुड़िया जल्दी से उठकर खिड़की में जाकर बैठ जाती है।
ये आवाज़ कैसी है और आसमान से पानी गिर रहा है, ये सब पहले कभी नहीं देखा मैंने, और मम्मा पापा ने भी पहले कभी मुझे इसके बारे में नहीं बताया। मेरी मम्मा और पापा के पंख भीग गए होंगे इस पानी से, मगर क्या करूं, बाहर भी तो नहीं जा सकती। मम्मा पापा ने बाहर जाने से मना जो किया हुआ है।
डर के मारे गुड़िया सुकड़ कर बैठ जाती है। आसमानी बिजली की कड़क कहीं और नहीं, गुड़िया के मम्मा और पापा पर ही गिरी थी। दोनों पति पत्नी आसमानी बिजली गिरने से मर गए थे और साथ वाला सूखा पेड़ तो अभी तक जल रहा था। सारी रात गुड़िया खिड़की में बैठकर अपने मम्मा और पापा का इंतजार करती है। सुबह हो जाती है और बारिश भी रुक गई थी। गुड़िया अपने घर के बाहर निकलकर बैठ जाती है। गोरी कौवी और कालू कौवा अपना दाना लेने जा रहे थे। जलते हुए पेड़ के पास उन्हें मम्मा चिड़िया और पापा चिड़िया मरे हुए दिखते हैं।
कालू, कालू देखो, वो सामने देखो, रात जो कड़ाके की बिजली गिरी थी उसने चिड़िया और उसके पति की जान ले ली। रात की तेज बारिश ने बहुत से पक्षियों की जान ली है और बहुत से पक्षियों को बेघर किया है।
कालू, इस चिड़िया की एक छोटी सी बेटी भी है, न जाने वो किस हाल में होगी, हमें जाकर उसे देखना चाहिए। फिर कौवा और कौवी चिड़िया के घर जाते हैं। गुड़िया अपने घर के बाहर बैठी हुई अपने मम्मा पापा का इंतजार कर रही थी। कौवा और कौवी वहाँ पहुँच जाते हैं।
आंटी, आंटी, मेरे मम्मा और पापा मेरे लिए दाना लेने गए हुए हैं, मगर अभी तक लौट कर नहीं आए। शायद उनके पंख भीगे होंगे। क्या आपने उन्हें देखा है कहीं?
गुड़िया बेटी, आपके मम्मा और पापा अब कभी लौट कर नहीं आएंगे। रात जो बिजली गिरी थी वो आपके मम्मा और पापा की जान ले गई।
नहीं नहीं आंटी, मम्मा ने कहा था कि घर से बाहर ना निकलना, मैं जरूर लौट कर आऊंगी।
बेटी, ये सब हम पक्षियों के बस में थोड़ी होता है, क्या जाने कब जीवन खत्म हो जाए। चलो अब तुम हमारे साथ हमारे घर चलो बेटी।
हाँ गुड़िया बेटी, आपके लिए अकेले रहना बहुत मुश्किल होगा। फिर कौवा और कौवी गुड़िया को अपने साथ ले जाते हैं। दूसरे दिन गुड़िया उठकर रोने लग जाती है।
मम्मा मम्मा, मुझे आपकी बहुत याद आ रही है।
गुड़िया बेटी, आपको जिंदगी गुजारनी है अभी, अगर ऐसे ही हिम्मत हार दोगी तो कैसे चलेगा। चलो बेटी, दाना लेने जाते हैं, मैं आपको सिखाऊंगी कि दाना कैसे ढूंढते हैं।
फिर कौवा और कौवी गुड़िया को साथ लेकर दाना लेने चले जाते हैं। कौवा और कौवी गुड़िया को साथ लेकर घने जंगल में जाते हैं। वहाँ उन्हें एक जगह दाना मिल जाता है।
गुड़िया बेटी, जब भी दाना नजर आए तो थोड़ी देर बैठकर इधर उधर देख लेते हैं ताकि मालूम हो जाए कि दाना किसी शिकारी का ना हो।
इतने में वहाँ एक कौवा आ जाता है।
भूरा, भूरा नाम है मेरा, ये दाना मेरा है और ये जंगल का हिस्सा भी मेरा है। तुम कौवे यहाँ से दाना ले सकते हो, मगर ये छोटी चिड़िया यहाँ से दाना नहीं ले सकती।
तेरे बाप का है ना ये जंगल, ये छोटी चिड़िया अब मेरी बेटी है। अगर हिम्मत है तो पंख लगा कर दिखा मेरी बेटी को, मैं तेरी ये बड़ी बड़ी आंखें निकाल फेंकूंगी।
इस चिड़िया को अनाथ समझकर अगर कोई बात की तो मैं तेरी जान ले लूंगा। एक चिड़िया और कौवों में प्यार पहली बार देखा है मैंने।
चलो गुड़िया बेटी।
आंटी गोरी, क्या ऐसे बुरे पक्षी भी जंगल में हैं?
हाँ गुड़िया बेटी, लेकिन ऐसे बुरे पक्षियों से डरने का नहीं, मुकाबला करने का।
फिर वो सब दाना लेकर वहां से चले जाते हैं। ऐसे कौवी और कौवा गुड़िया को दाना ढूंढना सिखाते हैं। दिन गुजरते गए और गुड़िया बड़ी हो जाती है। एक दिन गोरी कौवी कालू से कहती है,
कालू, हमारी गुड़िया बेटी अब बड़ी हो गई है। मैं चाहती हूँ कि गुड़िया को चील के सिलाई स्कूल में कुछ दिन लगवा दें ताकि हमारी गुड़िया कपड़े सिलाई करना सीख ले।
हाँ हाँ मम्मा, मुझे सिलाई करने का बहुत शौक है। मैं अपनी डॉल के लिए भी कपड़े सिलाई करूँगी।
बेटी, अब आप बड़ी हो गई हो और एक दिन आपकी शादी भी हो जाएगी, इसलिए अब आप गुड़िया से खेलना छोड़ दो। फिर कौवा और कौवी गुड़िया को चील के सिलाई सेंटर में लेकर जाते हैं। कौवी और कौवी, ये चिड़िया तो अनाथ है, मेरी सिलाई की फीस कौन देगा? चील दी, ये चिड़िया अनाथ नहीं है, मैं इसकी मम्मा और ये इसके पिता हैं।
हम देंगे, हम देंगे गुड़िया की फीस, तुम चिंता ना करो चील दी।
तो फिर लिखवाओ नाम।
गुड़िया, गुड़िया है मेरा नाम। और पिता का नाम? ये सुनकर गुड़िया कालू कौवे की तरफ देखती है और कालू कौवा बहुत प्यार से अपना सर हिलाता है। कालू, कालू कौवा, ऐसा कहते हुए गुड़िया अपने पिता कालू कौवे के गले लग जाती है और रोने लग जाती है। गुड़िया मेरी बच्ची, ऐसा ना करो, हम आपको बहादुर बनाना चाहते हैं, इतनी बहादुर कि इस ज़माने का मुकाबला कर सको। फिर उस दिन के बाद गुड़िया चील के सिलाई सेंटर में सिलाई सीखने आने लगती है। एक दिन गुड़िया अपने सिलाई स्कूल से आ रही थी कि पीछे से एक आवारा उल्लू आकर गुड़िया को रोक लेता है।
सुंदर चिड़िया, चल तुझे आइसक्रीम खिलाता हूँ।
चल चल भाग यहाँ से, मैं अपने सिलाई स्कूल जा रही हूँ।
मगर आज तो मैं तुझे अपने साथ ही लेकर जाऊंगा।
जैसे ही वो उल्लू गुड़िया की तरफ बढ़ता है, पीछे से कालू कौवा आ जाता है।
हरामी उल्लू, तेरी इतनी जुर्रत कि मेरी बेटी को पंख लगाए, मैं तेरा ये पंख ही तोड़ दूंगा।
दोनों में लड़ाई शुरू होती है और कालू कौवा मार मार कर उस उल्लू को वहां से भगा देता है और अपनी बेटी को साथ लेकर चला जाता है। गुड़िया बेटी, कल से तेरे पापा तेरे साथ जाया करेंगे। ऐसे कौवा और कौवी गुड़िया को जिंदगी गुजारने के तौर तरीके सिखाते हैं। गुड़िया सिलाई भी सीख लेती है, दाने की खोज भी। फिर एक दिन कौवा और कौवी गुड़िया की एक सुंदर से चिड़े के साथ शादी कर देते हैं। गुड़िया की विदाई पर कौवा और कौवी रो रहे थे।
मम्मा पापा, आप चुप कर जाएं, मैं आपसे मिल जाया करूंगी।
बेटी गुड़िया, मुझे आपकी बहुत याद सताएगी। कालू कौवा भी अपना मुंह पेड़ से लगाए रो रहा था।
गौरी, अब हम गुड़िया के बिना कैसे रहेंगे?
मगर बेटियों को तो अपने घर जाना ही होता है। ऐसे कवि और कौवे ने पड़ोसी होने का हक अदा किया और एक अनाथ चिड़िया की जिंदगी खुशियों से भर दी। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।
गुड़िया के पापा, आज तो सुबह से कोई ग्राहक भी हमारे ढाबे पर नहीं आया। आज तो सारा खाना जो हमने बेचने के लिए बनाया था खराब ही होगा।
कल मुझे तो तोता मिला था। तोते ने मुझे बताया कि हमारे जंगल के सारे पक्षी दूसरे कारोबार करने दूसरे जंगलों में निकल गए हैं। अब पक्षी बहुत थोड़े रह गए हैं इस जंगल में। कल से हम अपने ढाबे के लिए खाना भी कम ही बनाया करेंगे।
शाम होने को थी, फिर चिड़िया और उसका पति अपने घर चले जाते हैं।
मम्मा मम्मा, कल मुझे स्कूल से गर्मियों की छुट्टियां हो रही हैं और मुझे स्कूल में फीस लेकर जाना है। मास्टर जी बोल रहे थे कि कल फीस लाजमी लाना।
चिड़िया और उसका पति खामोश थे क्योंकि उनके पास तो घर में कुछ भी ना था।
आप सो जाओ कुकू बेटा, मैं कल आपके मास्टर से जाकर मिल लूँगा।
मम्मा और पापा, क्या बात है, आज आप मुझे कुछ परेशान लग रहे हैं।
नहीं मेरी बेटी, बस कुछ दिनों से हमारे ढाबे पर ग्राहक बहुत थोड़े आ रहे हैं, अब तो काम चलाना बहुत मुश्किल हो गया है। सुनिए जी, कुकू फीस कहाँ से देगा? अगर कल फीस ना दी तो मास्टर जी हमारे बेटे को स्कूल से निकाल देंगे।
मेरे पास दुकान में कुछ रुपए हैं जो मैंने ढाबे का दो दिन का राशन लेने के लिए रखे थे। मैं उनसे कल कुकू की फीस जमा करवा दूंगा।
हाय रे भगवान, ये भी कैसी जिंदगी है हमारी। गुड़िया भी जवान है, इसकी भी शादी करना है और कुकू की पढ़ाई। अगर काम ऐसे ही बंद रहा तो कैसे गुजारा होगा? उनका बेटा कुकू सोया ना था, वो जाग रहा था और अपनी मम्मा पापा की बातें सुन रहा था। दूसरे रोज कुकू नदी पर जाकर बैठ जाता है। वो अपनी मम्मा और पापा की बातें सोच सोच कर रोने लग जाता है।
मम्मा पापा, आप कितने दुखी हैं। भगवान ने हमें इतना गरीब क्यों बनाया? इससे तो अच्छा था कि भगवान हमें इस दुनिया में ना ही भेजता।
पास में एक बूढ़ा पक्षी अपनी नाव में बैठा कुकू को रोता देख रहा था। वो कुकू के पास आता है।
बेटा, क्या बात है, आप क्यों रो रहे हो?
अंकल, मेरे मम्मा पापा जंगल में एक खाने का ढाबा चलाते थे। कुछ दिनों से सारे पक्षी दूसरे जंगलों में चले गए हैं और हमारा कारोबार बंद हो गया है। मेरे मम्मा पापा बहुत परेशान हैं और मुझसे उनकी ये हालत देखी नहीं जाती।
बेटा, रोने से कुछ नहीं होता, हमें हिम्मत और हौसले से काम लेना होता है। जिंदगी में दुख और सुख आते जाते रहते हैं। मेरे पास आपके लिए एक उपाय है।
क्या क्या अंकल, बताइए।
मैं भी अब बूढ़ा हो गया हूँ, मुझसे ये नाव भी अब चलाई नहीं जाती। आप मेरी ये नाव ले लें और इसमें अपना ढाबा बना लें। ये नदी बहुत से जंगलों को मिलाती है। आप दूसरे जंगलों के किनारे जाकर अपना खाना बेचें। इस तरह आपका धंधा चल सकता है।
अंकल, ये तो बहुत कमाल का आइडिया दिया है आपने। मैं अभी घर जाकर पापा से बात करता हूँ।
फिर कुकू घर जाता है। कुकू घर आकर अपने पापा को सारी बात बताता है।
कुकू बेटा, ये आइडिया तो ठीक है। ऐसे नदी में अपना ढाबा लेकर हम दूसरे जंगलों में भी जा सकते हैं और नदी के साथ साथ जितने भी जंगल हैं वहाँ अपना खाना बेच सकते हैं।
मम्मा चिड़िया को भी ये बात बहुत पसंद आती है।
मम्मा, मैं खाना बनाने में आपकी मदद करूँगी।
दूसरे रोज गुड़िया अपनी मम्मा के साथ खाना बनाने में मदद करती है। वो पनीर कढ़ाई, छोले भटूरे और आलू वाले पराठे बनाते हैं और वो सारा भोजन उस पक्षी की नाव में रखते हैं।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमारी इतनी मदद की और हमें अपनी नाव दी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका ये काम अब अच्छे से चलेगा।
फिर कुकू और उसका पापा वो सारा भोजन लेकर नदी में दूसरे जंगल के लिए निकलते हैं। वो एक जगह रुक जाते हैं।
अरे ये क्या, ये तो कुछ नया है। नाव में ढाबा, चलो तो जरा जाकर ट्राई करते हैं। ये तो कमाल का आइडिया है। नाव में ढाबा तो हमने पहली बार देखा है। हमें दो आलू वाले पराठे तो दें।
फिर कुकू उन्हें पराठे दे देता है। वहाँ कुछ देर रुकने के बाद वो वहाँ से आगे बढ़ते हैं। जो भी पक्षी नाव में बना ढाबा देखता वो तो खाने की खुशबू की तरफ खिंचा चला आता। शाम होने से पहले ही उनका सारा खाना बिक जाता है।
कुकू बेटा, हमारा तो सारा खाना ही बिक गया। हम कल से इससे भी ज्यादा खाना लेकर आएंगे।
फिर वो अपने घर वापस चले जाते हैं।
मम्मा, मम्मा ये देखें, इतने पैसे, आज पहले ही दिन हमने इतने पैसे कमा लिए हैं।
सारा ही खाना इतनी जल्दी बिक गया, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा। फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। चिड़िया और उसका परिवार बहुत अच्छी जिंदगी गुजारने लगता है। उनके पास रुपए पैसे की भी कोई कमी नहीं रहती। कालू कौवा जो उनके घर के पास एक किक्कर के पेड़ पर रहता था, चिड़िया का इतना ज्यादा चलता कारोबार देख बहुत जलता है।
अगर ये नाव मुझे मिल जाए और मैं इस नाव में यही बिजनेस करूं तो ऐसे मैं भी अमीर हो सकता हूँ।
फिर कुछ सोचकर कालू कौवा नदी की तरफ जाता है। वो उस बूढ़े पक्षी के पास जाता है जिसने कुकू को अपनी नाव दी थी।
बूढ़े पक्षी जी, जो नाव आपने चिड़िया को दी है, अगर आप वो नाव मुझे दें तो मैं आपको डबल किराया दूंगा उस नाव का। परंतु क्यों, आप क्यों वो नाव लेना चाहते हैं?
मैं उस चिड़िया के पड़ोस में रहता हूँ। सारी ज़िंदगी वो गरीब थी, परंतु जब से वो नाव पर खाना बेचने का काम करने लगे हैं, वो तो बहुत अमीर हो गए हैं और मैं चाहता हूँ कि मैं उस नाव में वही कारोबार करूँ। अगर ऐसा है तो तुम शाम को आना और वो नाव जब चिड़िया वापस लेकर आए तो ले जाना।
फिर कौवा खुशी खुशी वहां से चला जाता है।
अब तो मैं भी चिड़िया की तरह बनूँगा अमीर और बेचारी चिड़िया फिर से गरीब हो जाएगी। बहुत मज़ा आने वाला है मुझे तो।
शाम भी हो जाती है। वो बूढ़ा पक्षी दूसरे जंगल से और अपने जंगल के सारे पक्षी इकट्ठे कर लेता है। कुकू और उसका पापा भी नाव लेकर आ जाते हैं।
अंकल, क्या बात है, आज आपने ये सब पक्षी यहाँ क्यों इकट्ठे किए हुए हैं?
सब ठीक तो है ना? मैं इन सब पक्षियों को कौवे का असल चेहरा दिखाना चाहता हूँ।
फिर वहाँ कौवा भी आ जाता है।
चल भी कुकू, अपने पापा को साथ लेकर नाव से हट जाओ। आज से ये नाव मैंने डबल किराए पर ले ली है। रुको, मैं तुम्हारे जैसे पक्षी को कभी भी अपनी नाव नहीं दूँगा, चाहे बदले में तुम मुझे कितना भी किराया दो, क्योंकि तुम लालची हो और अपने पड़ोसियों से हसद करते हो।
ये सुनकर सब पक्षी कौवे को बुरा कहते हैं।
किसी को खाता देखकर बर्दाश्त नहीं होता ऐसे कौवों से।
ये तो कोई बहुत बुरा पक्षी है। फिर ये सब देख कौवा तो वहां से भाग जाता है और चिड़िया और उसका परिवार खुशियों भरी जिंदगी गुजारते हैं और अपना काम करते रहते हैं और खूब पैसे कमाते हैं।
मुन्ने, ये कौन है? माँ, ये तुम्हारी बहू है। माँ, इसका नाम पारो है और हमने शादी कर ली है।
मुन्ने, ये तुम क्या कह रहे हो? बेटा, ऐसे कैसे हो सकता है? मैं तो तुम्हारी शादी अपनी बहन की बेटी से करना चाहती थी।
लेकिन माँ, पारो बहुत अच्छी है, ये आपकी बहुत सेवा करेगी, इसे सब काम आते हैं, ये घर भी बना सकती है और भोजन भी ला सकती है।
नहीं चाहिए मुझे इसका घर और ना ही इसका भोजन। और होशियार चिड़िया, तुम्हें जरा शर्म ना आई ऐसे मेरे बेटे से शादी करते हुए? तुमने ये नहीं पूछा इसे कि क्या इसकी माँ भी राजी है इस शादी में?
माँ जी, मुन्ना जी कहते थे कि आपको कोई ऐतराज नहीं होगा।
जैसी तुम हो बेशरम, ऐसे ही तुम्हारे माता पिता भी होंगे जिन्होंने तुम्हें रोका नहीं।
माँ जी, मेरे माता पिता नहीं हैं, वो तो तभी मर गए थे जब मैं बहुत छोटी थी।
इसलिए तो इतनी बिगड़ी हुई हो।
माँ, बस भी करो, ये पत्नी है मेरी।
मुन्ना चिड़ा जो अपनी पसंद की शादी करके अपनी पत्नी को घर ले आया था, अपनी माँ को मनाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन उसकी माँ दूसरी तरफ मुंह करके सो जाती है और फिर रात हो जाती है और वह सब सो जाते हैं। अगले रोज पारो मुंह अंधेरे ही उठ जाती है। उसका पति और सास सोए हुए थे, लेकिन वो उनके लिए भोजन की खोज में निकल जाती है। नदी के पास उसे चावल के कुछ दाने मिल जाते हैं। वो वहां से जाने ही वाली थी कि गोरी कौवी वहां आ जाती है। अरे चिड़िया, तुम कौन हो और कहाँ से आई हो? मेरा नाम पारो है और मैं मुन्ने चिड़े की पत्नी हूँ। हमने पसंद की शादी की है। तो क्या तुम्हारी सास ने स्वीकार कर लिया तुम्हें? माँ गुस्से है, लेकिन मान जाएंगी आहिस्ता आहिस्ता। अब मुझे जाना चाहिए। और फिर वो चिड़िया चावलों के दाने लेकर वहां से चली जाती है। उसका पति और सास भी घर में ही थे। माँ जी, ये देखें, मैं आपके लिए चावल लाई हूँ। मैंने तुम्हारा लाया हुआ भोजन खाना तो नहीं था, लेकिन अब अगर तुम चावल ले आई हो तो खा ही लेती हूँ। और फिर वो चावल खा लेती है।
माँ जी, मैं दूसरे जंगल जा रहा हूँ, मुझे वहाँ कुछ दिन लग जाएंगे। और पारो, तुम माँ का ध्यान रखना, अच्छे अच्छे भोजन ला कर देना माँ जी को।
और फिर ऐसा कहते हुए मुन्ना चिड़ा वहां से चला जाता है। जाओ, अब मेरा मुंह क्या देखे जा रही हो, मेरे लिए कुछ सूखे तिनके लाओ, मेरा घोंसला तो सारा टूटा हुआ है। माँ जी, मैं अभी ले आती हूँ और आज मैं आपका घोंसला बनाकर दूंगी। मुझे नरम नरम घोंसला बनाना अच्छे से सिखा रखा है मेरी माँ ने। और फिर पारो चिड़िया अपनी सास के घोंसले के लिए तिनके लेने चली जाती है। वो इधर उधर फिरती है, लेकिन उसे सूखे तिनके तो कहीं नजर ही नहीं आते। और फिर अचानक से उसका सर घूमने लगता है और वो चकराकर एक पेड़ पर गिर जाती है। वहां बैठा कबूतर ये सब देख रहा था। वो जल्दी से उसके पास आता है।
क्या हुआ चिड़िया, मुझे तुम्हारी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही।
कबूतर भाई, ना जाने क्या हुआ, उड़ते उड़ते चक्कर से आने लगे हैं, मुझे थोड़ा पानी चाहिए। और फिर कबूतर पास में ही नदी से थोड़ा पानी लाता है और पारो चिड़िया के मुंह में डालता है। अब कुछ बेहतर लग रहा है।
चलो अब मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ आता हूँ।
और फिर कबूतर उसके साथ जाता है।
तुम्हारी बहू की तबीयत बहुत खराब हो गई थी, ये चकरा कर गिर गई थी और मैं इसे यहाँ ले आया।
पति चल गया है ना इसका दूसरे जंगल, बस उसके जाते ही नाटक शुरू कर दिए हैं इसने। इसे कुछ भी नहीं है, सब झूठ बोल रही है।
मैं तोते डॉक्टर को लेकर आता हूँ, इसकी तबीयत मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही, ये नाटक नहीं कर रही।
और फिर कबूतर तोते डॉक्टर को लेने चला जाता है। आज ही घोंसला बनाने का कहा और तुम्हें चक्कर आने लगे। मैं सब जानती हूँ तुम्हारी जैसी चिड़ियों को। माँ जी, मैं झूठ क्यों बोलूंगी, मुझसे तो उड़ा भी नहीं जा रहा था।
तोते, मुन्ने चिड़े की पत्नी को कुछ हो गया है, उसे चक्कर आ रहे हैं, तुम मेरे साथ चलो और उसे देखो।
उसे ठंडा पानी देना था। वो तो मैंने पिलाया है उसे। मैं जाता हूँ तुम्हारे साथ।
और फिर कबूतर तोते डॉक्टर को लेकर पारो चिड़िया के घर की तरफ चलता है।
माँ जी मुबारक हो आपको, आपकी बहू के अंडा होने वाला है, लेकिन आज से इसे किसी भी काम के लिए नहीं भेजना और ना ही भोजन लेने, इसे अच्छे अच्छे फल देना। ये काफी कमजोर लग रही है, अगर माँ सेहतमंद होगी तो ही बच्चा भी सेहतमंद होगा। अब मैं चलता हूँ।
और फिर तोता डॉक्टर वहाँ से चला जाता है।
माँ जी देख लिया, ये नाटक नहीं कर रही थी।
माँ जी अब तो हमारे घर में रौनक लग जाएगी, मुझे तो बहुत खुशी हो रही है, हमारे घर में छोटा सा बच्चा आएगा। लेकिन उसकी सास तो जरा भी खुश ना थी।
पारो बहन अब मैं चलता हूँ।
और फिर कबूतर वहाँ से चला जाता है। और फिर ऐसे ही दो दिन गुजर जाते हैं और पारो चिड़िया एक अंडा देती है। वो तो बहुत खुश थी, लेकिन उसकी सास अब तो कुछ ज्यादा ही परेशान हो गई थी और वो अपनी बहू से कहती है, मैं अपनी सहेली से मिलने जा रही हूँ और अगर कहीं से मिला तो भोजन भी ले आऊंगी तुम्हारे लिए। और फिर उसकी सास वहाँ से चली जाती है। बहन कैसे आई हो आज और कैसी है तुम्हारी बहू? सुना है तुम्हारे बेटे ने पसंद की शादी कर ली है। उसी के कारण मैं बहुत परेशान हूँ। मेरा बेटा तो मेरी एक नहीं सुनता, वो तो नखट्टू पहले ही मेरी एक ना सुनता था और ऊपर से बिहा कर ले आया रह जाती चिड़िया को। कोई अंडा हुआ है या नहीं अभी? आज ही उसने अंडा भी दे दिया है, बस इसीलिए परेशान हूँ। मैंने तो सोचा था कि दो चार दिन में भगा दूंगी उसे और फिर अपने बेटे की शादी अपनी बहन की बेटी से करूंगी, लेकिन अगर उसके बच्चे हो गए तो फिर तो वो पक्की ही हो जाएगी। तो फिर तुम क्या चाहती हो? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। सहेली हो तुम मेरी, इसलिए मैं मशवरा दे रही हूँ। तुम वो अंडा तोड़ दो और नाम लगा दो उसका। ऐसी जब लड़ाई होगी पति पत्नी में तो तुम्हारा रास्ता साफ हो जाएगा। मुझे पता था गोरी, तुम मुझे कोई अच्छी सलाह ही दोगी, मैं इसलिए तुम्हारे पास आई थी। अब मैं चलती हूँ, शाम भी होने ही वाली है। और फिर वो बूढ़ी चिड़िया वहाँ से चली जाती है।
माँ जी मैंने सुबह से कुछ भी नहीं खाया और आप भी मेरे लिए कुछ नहीं लेकर आई।
मुझे तो खुद नहीं मिला कुछ खाने को, तुम्हारे लिए क्या लाती मैं? जाओ और खुद ही खाओ कुछ।
मैं जाती हूँ माँ जी, लेकिन आप मेरे अंडे का ध्यान रखना।
तुम जाओ, मैं पास ही हूँ अंडे के। और फिर पारो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। मौका अच्छा है अंडा तोड़ने का, इससे पहले कि उस चिड़िया की जड़ें मजबूत हों, मैं उसकी जड़ें ही उखाड़ दूंगी।
ऐसा कहते हुए वो बूढ़ी चिड़िया उसका अंडा उठाती है और तोड़ देती है। पारो चिड़िया को भी भोजन मिल जाता है, वो खुद भी खा लेती है और अपनी सास के लिए भी भोजन लेकर वापस हो लेती है। वो जैसे ही अपने घर आती है तो अपना अंडा टूटा देखकर रोने लग जाती है।
माँ जी, माँ जी, मेरा अंडा कैसे टूट गया? माँ जी, मेरा अंडा टूट गया है। मुझे क्या पता, मैं तो तुम्हारे जाते ही सो गई थी। अच्छे से नहीं रखा होगा घोंसले में, इसलिए गिरकर टूट गया होगा। लेकिन पारो चिड़िया तो जानती थी कि ये अंडा जरूर उसकी सासू माँ ने ही तोड़ा होगा, लेकिन वो रोती रहती है और कुछ नहीं बोलती। और ऐसे उसका पति भी आ जाता है। वो जैसे ही घर आता है उसकी नजर टूटे हुए अंडे पर पड़ती है।
पारो, ये अंडा किसका टूटा पड़ा है?
मेरा पोता इस दुनिया में आने से पहले ही मार दिया इस जालम ने। इसने अपना ही अंडा तोड़ दिया। कहती थी कि मैं इतनी छोटी सी उम्र में माँ नहीं बनना चाहती। ऐसे नहीं है माँ जी, आप क्यों झूठ बोल रही हैं? मैं तो भोजन लेने गई हुई थी जब ये अंडा टूटा।
मुझे अब समझ आई कि माँ तुम्हारे इतना खिलाफ क्यों थी। बहुत बड़ी गलती की मैंने राह चलती चिड़िया से शादी करके। तुम इतनी भी जालिम हो सकती हो, ये मैंने कभी सोचा भी ना था।
ये झूठ है, मैं कैसे अपना ही अंडा तोड़ सकती हूँ?
मेरी माँ झूठ नहीं बोल सकती।
जो हुआ सो हुआ मेरे बेटे, अब तुम निकालो इसे अपने घर से। मैं अपने बेटे की दूसरी शादी करूंगी। माँ जी, मेरा और कौन है आपके सिवा, मैं कहाँ जाऊंगी?
बेहतर यही है यहाँ से चली जाओ, मुझे ऐसी पत्नी नहीं चाहिए जो इतनी जालिम हो।
और फिर टूटे मन के साथ रोती हुई वो चिड़िया वहां से चली जाती है। लेकिन उसका तो कोई भी नहीं था इस दुनिया में। रात भी होने वाली थी और वो कबूतर की तरफ जाती है।
पारो बहन, तुम क्यों रो रही हो?
और फिर पारो चिड़िया कबूतर को सारी बात बताती है।
तुम्हारे सास तो पहले दिन से ही तुम्हारे खिलाफ है, लेकिन तुम जब तक चाहो मेरे पास रह सकती हो, मैं भी अकेला ही रहता हूँ।
और फिर रात हो जाती है, कबूतर और चिड़िया सो जाते हैं। अगले रोज जब पारो चिड़िया की सास सोकर उठती है तो वो उठ नहीं पाती। वो अपने बेटे से कहती है,
बेटा मुझसे हिला नहीं जा रहा, ना जाने क्या हुआ है, मेरे पंख हिल नहीं रहे और ना ही टांगे। मैं तोते डॉक्टर को लाता हूँ।
और उसका बेटा तोते डॉक्टर को लेने चला जाता है। जल्द ही वो तोते को ले आता है।
तुम्हारी माँ की जान तो बच गई, लेकिन इसे पक्षाघात का बड़ा अटैक हुआ है, अब ये कभी उड़ नहीं सकेगी।
ऐसा कहते हुए तोता डॉक्टर वहां से चला जाता है। ये जरूर मेरे पापों की सजा है, भगवान ने मुझे मेरे किए की सजा दी है। और वो ऐसे अपने बेटे को सारी बात बता देती है और वो रो रही थी।
ये आपने माँ क्या किया, कितना बड़ा गुनाह हो गया ये हमसे।
वो ऐसे रो रहे थे कि कबूतर पारो चिड़िया को लेकर आ जाता है।
तोते ने बताया कि आपको पक्षाघात हो गया है, मैं देखने आ रहा था कि तुम्हारी बहू से रहा नहीं गया और ये भी साथ आ गई।
मुझे माफ कर दो मेरी बच्ची, मुझे माफ कर दो, भगवान ने मुझे मेरे किए की सजा दे दी है। और फिर पारो चिड़िया अपनी सास को माफ कर देती है और फिर वो सब हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजारते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना।